हेलो हाय दोस्तों, नमस्कार। Welcome to my YouTube channel study with three four seven. साथियों, पिछले वीडियो में हमने आप लोगों को profit and Loss के बारे में बताया था। उसमें हमने आप लोगों को बताया था profit क्या होता है, loss क्या होता है और profit परसेंटेज कैसे निकालते हैं, loss percent loss percent loss percentage कैसे निकालते हैं। तो हमने उस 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 वीडियो में हमने आपको कुछ दस से दस क्वेश्चन कराए थे profit and Loss के। तो आइए हम अब इस वीडियो में और अगले टाइप के क्वेश्चन हम हल करेंगे। तो आइए हम देखते हैं अगला टाइप का क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पे हम देखेंगे पहला जो क्वेश्चन है, question based on difference of CP and SP, यानी कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच के अंतर का अंतर इसमें दिया होता है, तो उसको हम कैसे हल करेंगे। तो आइए हम देखते हैं। इसमें देखेंगे एक वस्तु का लागत मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच का अंतर 360 है। यदि लाभ जो है 20 है तो उसका विक्रय मूल्य क्या होगा, यानी इसमें जो दिया गया है 360 दिया गया है बीस परसेंट, बीस परसेंट, तो इसका विक्रय मूल्य क्या होगा। विक्रय मूल्य जो होगा सौ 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 होता है कॉस्ट प्राइस, उससे कॉस्ट प्राइस पे हम बीस परसेंट का लाभ इसमें मिल रहा है, तो यानी एक सौ बीस हो जाएगा वो। इसको हम इस काट देंगे, दो छक बारह हो जाएगा। इसको हम गुणा गुणा कर देंगे तो आ जाएगा इक्कीस साठ, इक्कीस साठ इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे देखेंगे एक बल्ला का लागत मूल्य और विक्रय मूल्य के बीच का अंतर 180 है। यदि लाभ 20% है तो बल्ले का विक्रय मूल्य कितना होगा। लागत मूल्य और विक्रय मूल्य का अंतर जो भी दिया गया है कितना है, 180 है, 180। इस पे कितने का लाभ हो रहा है, 20% का, तो इसका भी विक्रय मूल्य, विक्रय मूल्य यानी 120% का मान हमको पूछा है। इसको हम इसको कर देंगे, अब इसको कर देंगे 90 आ जाएगा, बारह नौ में एक सौ आठ यानी एक दस अस्सी इसका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। गया है चालीस लेखों का विक्रय मूल्य पचास लेखों की लागत मूल्य के बराबर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे चालीस एस पी इक्वल टू पचास सी पी, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। यहाँ पे हम देखेंगे सी पी और एस पी का अनुपात जो आएगा, सी पी और एस पी का जो अनुपात आएगा, सी पी और इसमें जब देखते हैं तो इसका जो अपोजिट हो जाता है, यानी चार जो हो जाएगा वो सी पी हो जाएगा और पाँच जो हो जाएगा वो एस पी हो जाएगा।
यानी चार की वस्तु को हम पाँच में बेच रहे हैं, यानी हमको लाभ हो रहा है। लाभ कितने का हो रहा है? एक का हो रहा है, एक का हो रहा है, चार पे हो रहा है। तो हमको इसका परसेंटेज निकालना है, तो एक बटे चार यानी पच्चीस परसेंट, पच्चीस परसेंट जो होगा वो गेन होगा, यानी लाभ, पच्चीस परसेंट लाभ होगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question based on profit loss and selling price. इसमें जो दिया गया है, यदि कोई व्यक्ति विक्रय मूल्य पर अपने लाभ परसेंट की गणना करता है और उसके अनुसार उसका लाभ बीस परसेंट है, तो उसका वास्तविक लाभ क्या होगा। बीस परसेंट की जो वैल्यू होती है, यहाँ पे हम देखेंगे बीस परसेंट की जो वैल्यू होती है होती है एक बटे पाँच। इसमें क्या कहा गया है, विक्रय मूल्य पर जो है अपने लाभ की गणना करता है, यानी जो है ये एस पी है, एस पी और एक जो है profit है, यानी हम पाँच को पाँच जो है सेलिंग प्राइस है, इस पे profit हमको एक कब होगा जब हम इसको सी पी जो है चार में बेचेंगे, सी पी इक्वल टू चार में बेचेंगे। जब हम इसको चार में बेचेंगे, चार की बाद चार सी सी पी जब चार होगा तो हम उसको जब पाँच में बेचेंगे तो हमको एक का profit होगा। तो यहाँ पे हमको क्या पूछा है, तो उसका वास्तविक लाभ परसेंटेज बताएं, यानी चार, चार की वस्तु को हम पाँच में बेच रहे हैं तो एक का जो लाभ हो रहा है कितने पे हो रहा है, चार पे हो रहा है, गुणे सौ कर देंगे, यानी कितना हो जाएगा पच्चीस परसेंट, ऑप्शन नंबर ए। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Question based on profit obtained is x time of the loss incurred. इसमें जो दिया गया होता है एक वस्तु को हम कि इतने इसमें जो दिया होता है किसी वस्तु को हम दो बार बेचते हैं, जैसे कि एक वस्तु को पहले बेचेंगे इतने में और उसको बेचेंगे उससे कम दाम में, तो उसका जो लाभ हो लाभ होगा लाभ होगा इतना अधिक है, हानि हानि दोगुना है, इसे इसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। तो यहाँ पे हम देखेंगे 540 को एक वस्तु 540 पर एक वस्तु को बेचने पर प्राप्त लाभ उसी वस्तु को 360 रुपये में बेचने पर हुए नुकसान का दोगुना है। तो यहाँ पे हम देखेंगे, यहाँ पे हम लिखेंगे सीपी, पहले सीपी ऐसे लिख देंगे, सीपी लिख देंगे पहले 540, 540 को किसी वस्तु को बेचने पर उसी वस्तु को हम जब 360 में बेचते हैं तो बेचने पर हुए नुकसान का दोगुना है। दोगुना है कौन है, और हानि, हानि जो है दो, हानि जो लाभ जो है दोगुना है हानि का। यहाँ पे हम दो लिख देंगे, यहाँ पे एक लिख देंगे। इसका जो हम डिफरेंस निकालेंगे 540 में से 360 का, तो आ जाएगा 180।
एक सौ अस्सी आ जाएगा। एक सौ अस्सी जो है तो कितने का मान है, एक सौ अस्सी बटे दो और एक तीन, तीन का मान है गुणे एक, इसका हम करेंगे तो कितना आएगा, साठ आ जाएगा, साठ आ जाएगा। ये जो हानि है तो हानि में ये हानि हुई है तीन सौ साठ में, यहाँ पे हम सी पी हमको निकाल, हमको कॉस्ट प्राइस का पता करना है, तो यहाँ पे हम तीन सौ साठ में साठ को जोड़ देंगे, तीन सौ साठ प्लस साठ इक्वल टू आ जाएगा चार सौ बीस। चार सौ बीस जो होगा इसका आंसर होगा। यहाँ पे हम इससे भी पाँच सौ चालीस से भी इसका आंसर ला सकते हैं। पाँच सौ चालीस से जब आंसर लाएंगे, यहाँ जो देखिए एक सौ अस्सी बटे तीन किए हैं तो गुणे एक किए हैं, तो यहाँ पे हम जो जब इसको दो कर इसको दो कर देंगे तो हो जाएगा एक सौ बीस। एक सौ बीस में से हम जब पाँच सौ चालीस को हटाएंगे तो आ जाएगा चार सौ बीस। आंसर दोनों दोनों साइड से ही सेम आएगा। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगले क्वेश्चन में क्या दिया है, जब एक वस्तु को आठ सौ रुपये में बेचा जाता है तो उस पर मिलने वाला लाभ जब उसी वस्तु को दो सौ पचहत्तर रुपये में बेचा जाता है तो उससे हम होने वाले हानि का बीस गुना है। तो ज्ञात करें बीस परसेंट का लाभ कमाने के लिए वस्तु को किस कीमत पर बेचना चाहिए। एकदम सेम प्रोसेस पे है, सिर्फ थोड़ा इसमें घुमा दिया है सवाल को। तो यही हम देखते हैं। यहाँ पे देखेंगे सी पी आठ सौ आठ सौ में बेचते हैं, फिर उसको दो सौ पचहत्तर में बेचते हैं। तो इसमें क्या गया, होने वाले हानि का बीस गुना है, बीस गुना है यानी हानि का बीस गुना है, यानी लाभ जो है बीस गुना है। इसको हम इसका डिफरेंस जब निकालेंगे तो आ जाएगा पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस, पाँच सौ पच्चीस ऐसे लिखेंगे इक्कीस गुणे एक, इसको काटेंगे तो इक्कीस को से पाँच सौ पच्चीस का जब भाग देंगे तो आ जाएगा पच्चीस, पच्चीस आ जाएगा, पच्चीस आ जाएगा। तो इसमें हम सी पी निकालने के लिए सी पी जो निकालेंगे, सी पी इक्वल टू दो सौ पचहत्तर प्लस पच्चीस को जोड़ देंगे, आ जाएगा तीन सौ। अब तीन सौ का बीस परसेंट जब निकालेंगे, तीन सौ गुणे एक सौ बीस परसेंट लाभ है तो यानी एक सौ बीस हो जाएगा और पाँच सौ, जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, यानी तीन सौ साठ आएगा, बारह तीन छत्तीस, यानी तीन सौ साठ पे बेचे जाना चाहिए, तब उसको बीस परसेंट का, तब उसे बीस परसेंट का लाभ होगा, यानी तीन सौ साठ हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं।
एक वस्तु को तेरह हज़ार चार सौ में बेचने पर से होने वाले लाभ और ग्यारह हज़ार छः सौ में बे में उसी वस्तु को बेचने पर हुए नुकसान के बराबर हैं। अगर इसे चौदह हज़ार सात सौ पचास में बेचा जाता है तो लाभ क्या होगा? यहाँ पे वैसे हम देखेंगे सी पी तेरह हज़ार चार सौ, फिर ग्यारह हज़ार छः सौ, लाभ और हानि इसमें बराबर दिया यानी एक एक दिया है, यानी इसका हम डिफरेंस जब निकालेंगे तो आ जाएगा अट्ठारह सौ, अट्ठारह सौ भागे दो गुणे एक, यानी आ जाएगा नौ सौ। इसको नौ सौ और ग्यारह सौ साठ हम आपस में जोड़ देंगे तो सी पी आ जाएगा। सी पी इक्वल टू आ जाएगा नौ सौ और ग्यारह ग्यारह सौ साठ को हम जोड़ेंगे तो आ जाएगा बारह पाँच सौ। अब हम सी पी ए है तो हमको अब कितने बेचना है, अब सी पी आ गई है, हम इसको कितने में बेच रहे हैं, चौदह हज़ार सात सौ पचास में, चौदह हज़ार सात सौ पचास में इसको हम बेच रहे हैं, चौदह हज़ार सात सौ पचास में बेच रहे हैं। जब हम तो हमको इसमें पूछा है तो लाभ क्या होगा, इस चौदह हज़ार सात सौ पचास में से बारह बारह हज़ार पाँच सौ हम घटा देंगे, जो आएगा वही आंसर होगा। इसको जब हम घटाएंगे तो आ जाएगा बाईस पचास, यानी आंसर जो होगा बाईस पचास आएगा। आंसर यही है ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। को इस पे जो दिया गया है किसी वस्तु को आठ सौ में बेचने पर जो हानि होती है वह बारह सौ छियालीस में बेचने पर हुए लाभ लाभ से तेईस परसेंट ज़्यादा है। यहाँ पे हम देखेंगे सी पी बारह सौ छियालीस आठ सौ कितना ज़्यादा है, तेईस परसेंट ज़्यादा है, लाभ से तेईस परसेंट ज़्यादा है, यानी हानि जो है यानी ये यहाँ सौ हो जाएगा। इसको हम डिफरेंस निकालेंगे, चार सौ छियालीस आएगा, चार सौ छियालीस भागे दो सौ तेईस गुणे एक सौ तेईस, इसको काटेंगे दो बार जाएगा, यानी आ जाएगा दो सौ छियालीस आ जाएगा, दो सौ छियालीस आ जाएगा। आठ सौ में दो सौ छि दो सौ छियालीस को हम जोड़ देंगे, सी पी हमको इसमें निकालना है तो आठ सौ में दो सौ छियालीस को जोड़ देंगे, आठ सौ प्लस दो सौ छियालीस इसको जोड़ देंगे तो आंसर आ जाएगा दस छियालीस। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी।
तो साथियों, वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।